क्या RRB JE की वैकेंसी हर साल आएगी? ये सवाल बहुत से स्टूडेंट्स के मन में है और कई सारे वीडियोस के कमेंट्स में भी हमने ये पाया है। देखिए 2019 में वैकेंसी आई और अब 2024 में हमें देखने को मिल रही है। काफ़ी लंबे गैप के बाद ये वैकेंसी आ रही है, तो लाजमी है कि स्टूडेंट्स के मन में सवाल आ रहा होगा कि सर अब कब हमें दोबारा वैकेंसी देखने को मिल सकती है, क्योंकि कई बच्चों के साथ ये भी हुआ है कि जब उन्होंने डिसाइड किया कि मैं रेलवेज़ के लिए तैयारी करना शुरू करूंगा या करूंगी, ठीक है ना, तब तक एग्जाम की डेट आ गई और अब उनको लग रहा है कि सर बहुत कम समय बचा है, इतने समय में हमारे लिए शायद मुश्किल हो या पॉसिबल ना हो पाए, लेकिन अगर कोई अगला रिक्रूटमेंट हमें देखने को मिलता है तो उसके अंदर हम शायद थोड़ा अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ, देखिए 2025 के लिए भी इंटीमेशन ऑलरेडी रेलवे ने दे दिया है कि भाई 2025 में जून में लगभग आपको ये वैकेंसी देखने को मिल जाएगी, इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। लेकिन अभी भी ये सवाल खत्म नहीं होता है कि आ, कि वैकेंसी क्या हर साल आएगी, यानी कि 2026 में, 2027 में, क्योंकि एसएससी में जैसे एसएससी जेई का पेपर होता है हर साल वैकेंसी आती है लमसम, ठीक है ना। एक आध साल कोई ऐसा पीछे छूटा हुआ है जिसकी कारणवश किसी ना किसी की वैकेंसी रह गई हो, लेकिन आप ये मानकर चलिए हर साल एसएससी की वैकेंसी आती ही आती है और ये भरोसा हमारे साथ होता है, इसलिए हम एसएससी की वैकेंसी के लिए लगातार तैयारी भी करते हैं। अब देखिए अश्विनी वैष्णव जी जो कि रेलवे मिनिस्टर हैं, इन्होंने अपने एक इंटरव्यू में ये कहा कि पहले हमारे को ये दिक्कत आती थी कि हम चार चार पाँच पाँच साल के गैप में जब वैकेंसीज निकालते थे तो उसमें बल्क में वैकेंसीज आ जाती थी और बल्क में बच्चों का रिक्रूटमेंट होता था, जिसकी वजह से हम बहुत सारे स्टूडेंट्स को एक साथ ट्रेन नहीं कर पाते थे और इसीलिए हमें कुछ बच्चों को हम ज्वाइनिंग देते थे, फिर उनको ट्रेन करते थे, फिर बचे हुए बच्चों को ज्वाइनिंग देते थे, उनको ट्रेन करते थे, फिर बचे हुए बच्चों को, और चार चार पाँच पाँच साल हमारी सिर्फ ज्वाइनिंग देने में उनको ट्रेन करने में निकल जाता था। लेकिन अब हम ये करेंगे कि हम annual calendar निकालेंगे और अपनी जो वैकेंसीज हैं उसको हर साल के बेसिस पर भरेंगे, ताकि हम हर साल बच्चों को रिक्रूट भी कर पाएँ, उनको ज्वाइनिंग भी दे पाएँ, उनको प्रॉपरली ट्रेन भी कर पाएँ। इसीलिए अगर आप देखेंगे कि 2024 में वैकेंसी देखने को मिली, 2024 का भी तो एग्जाम भी नहीं हुआ है, 2025 के वैकेंसी का इंटीमेशन ऑलरेडी आ गया कि जून 2025 तक आपको इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, जो 2025 में वैकेंसी आनी है, जो कि 2026 तक फिलअप होंगी, ठीक है ना। और ध्यान देने की बात यह है कि आप इस तरह से देख सकते हैं 2027 तक जो फिल हो जानी चाहिए उसका नोटिफिकेशन आपको 2026 में भी देखने को मिल सकता है, as per the interview and the statement by railway minister Ashwini Vaishnaw. तो आप यहाँ पर ये मान, मतलब अभी तक तो जिस तरह से रेलवे एक्ट कर रहा है कि 2024 की वैकेंसी निकालने के बाद और 2025 का इंटीमेशन दे दिया है, इस तरह से आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अगर 2025 की वैकेंसी पर काफ़ी सही तरीके से अगर रेलवे काम कर जाता है तो हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 2026 में भी इस तरह का annual calendar हमें देखने को मिलेगा, 2027 में भी एंड सो ऑन। तो निश्चिंत हो जाइए, बस मैं यही कहूँगा कि आप लगातार अपनी प्रिपरेशन जारी रखिए, ठीक है ना। इस बार की वैकेंसी में 2024 में देखिए कोशिश करने की करना ही करना है, लेकिन नहीं भी हो पाया तो 2025 का मौका भी हमारे सामने है और ये annual calendar SSC की तरह अब हमें आरआरबी में भी देखने को मिलेगा। एक पॉइंट। दूसरा देखिए एसएससी 2025 का भी अब कैलेंडर आने वाला है, annual calendar. तो 2025 के पॉइंट ऑफ व्यू से आप जहां आरआरबी के लिए प्रिपेयर करेंगे, साथ साथ एसएससी के लिए भी कर सकते हैं, क्योंकि दोनों ही एग्जामिनेशन के अंदर आपका टेक्निकल पार्ट लगभग लगभग सेम होता है, लेकिन आरआरबी का Syllabus थोड़ा सा बड़ा है इन कंपैरिजन टू एसएससी और नॉन टेक्निकल पार्ट भी थोड़ा सा बड़ा होता है। तो मैं यूं कहूंगा कि अगर आप आरआरबी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप एसएससी के लिए ऑलरेडी प्रिपेयर हो जाएंगे, लेकिन अगर आप एसएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, एसएससी जेई के लिए, तो RRB JE के लिए प्रिपेयर हो ये ज़रूरी नहीं है, क्योंकि RRB JE का Syllabus थोड़ा सा बड़ा है। इसलिए आप, मैं कहूँगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मैंने चैनल के ऊपर एसएससी और आरआरबी के दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से प्लेलिस्ट भी बना दी है, सो that कि आप जो भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आप उसकी प्लेलिस्ट में जाकर उसकी वीडियोस को देखकर अपने आप को आगे भी बढ़ा सके। कैसे, मैं सिंपल बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर अगर आप यूट्यूब लिखेंगे गूगल में तो यूट्यूब आपका खुल जाएगा और यूट्यूब में आप लिख सकते हैं AE JE Testbook, ठीक है ना। AE JE Testbook जैसे लिखेंगे आप तो यहाँ पर हमारा चैनल आ जाएगा। अब ये चैनल जो है बेसिकली अगर आप इसके होम पेज को ही देखें तो इसी के होम पेज पर आरआरबी की सीबीटी वन की classes, फिर RRB JE की सीबीटी टू की classes, फिर वहीं पर आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ऑन डिपार्टमेंट, फिर थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो यहाँ पर देखिए सिविल इंजीनियरिंग के लेक्चर्स, ठीक है ना, फिर आपके इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लेक्चर्स, फिर नीचे मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लेक्चर्स। तो जिस भी एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है ना, उसके या जिस भी सब्जेक्ट के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं, सबकी प्लेलिस्ट आपको होम स्क्रीन पर ही मिल जाएगी, जिसकी मदद से आप अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। आपका क्या सोचना है annual calendar को लेकर, आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, बता सकते हैं, और किस एग्जाम की और प्रिपरेशन आप कर रहे हैं वो भी आप कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।